Hello everyone, welcome to VECTOR EDUCATORS. This is Neelam and आज हम डिस्कस करने वाले हैं सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स, या मैं ये कह सकती हूँ कि questions based on synonyms and antonyms यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। सो, जिस तरीके के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं एंड एज you know कि मैंने पहले भी आपको बताया है कि हर एग्जाम में vocabulary plays a very important role, चाहे वो प्री हो, चाहे वो मेंस हो, SBI हो, IBPS हो, प्री में मेंस में वोकैबुलरी का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है। So let's start our session. So यहाँ पर देखेंगे डायरेक्शन, डायरेक्शन कही गई है in the following question out of the given four alternative select the one which is opposite in meaning of the given word. तो यहाँ आपको बताना है कि ये जो सैटर्निन वर्ड है इस वर्ड का आपको अपोजिट बताना है। सो, देखिए क्या हो सकता है इसका अपोजिट। एंड जिस तरीके के क्वेश्चंस हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं इसी तरीके के क्वेश्चंस आपको मेंस एग्जाम में आते हैं या एनकाउंटर होंगे जब भी आप प्रैक्टिस करोगे। सो, ध्यान से इस सेशन को अटेंड करना एंड जितने भी वर्ड्स यहाँ पर हम डिस्कस कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी आने वाली एग्जाम्स के लिए।
अरे छत पे चला जाए तो चलता है, पीछे तो उठ गया तो दोनों तरफ वो है ना, कुछ भी नहीं, मतलब जरा सा वो ओझल हुआ कि दिक्कत। अबे ऐसा कैसे? हाँ वो सही है।
सो गाइज अगर यहाँ पर बात करें इस वर्ड की सैटर्निन, तो यहाँ पर इसका मीनिंग होता है बहुत ही serious and unfriendly, very serious. कुछ लोग होते हैं जो बहुत ज़्यादा सीरियस होते हैं, बिल्कुल अनफ्रेंडली होते हैं, ज़्यादा किसी से बात नहीं करते, या फिर हम इसे ये भी कह सकते हैं बैड टेम्पर्ड जो होते हैं, जिनकी बहुत ज़्यादा किसी से बनती नहीं, उन्हें हम कहते हैं सैटर्निन। यहाँ पर फर्स्ट जो ऑप्शन है वो है फ्लेगमेटिक, एंड फ्लेगमेटिक का जो मीनिंग होता है वो होता है बहुत ही ज़्यादा कोई काम, शांत या कूल या कंपोज्ड इंसान, उसे हम कहते हैं phlegmatic. Then next is melancholic, and melancholic का जो मीनिंग होता है वो होता है सैडनेस या डिप्रेशन, या हम कह सकते हैं depressed. Next is gloomy, and glooming again <coughs> मतलब होता है sad and depressed. Again sad या डिप्रेस्ड हम यहाँ पर कह सकते हैं। जॉयस मतलब होता है जॉयफुल या हम कहेंगे चीयरफुल या हैप्पी। सो हमें इस वर्ड का अपोजिट बताना है, फ्लेगमेटिक, सीरियस एंड अनफ्रेंडली का, या बैड टेम्पर्ड जो हमेशा जिसका दिमाग खराब होता है, हमें जिसकी किसी से बनती नहीं, उसे हम सैटर्निन कहते हैं। सो यहाँ फ्लेगमेटिक तो नहीं होगा, मेलांकोलिक तो नो, ये तो इसके सिनोनिम में आ सकता है, ग्लूमी भी नहीं होगा। सो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा जॉयस, क्योंकि जॉयस मतलब जो बहुत हैप्पी होता है, चीयरफुल होता है, उसे कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो सैटर्निन है उसका मतलब होता है serious and unfriendly. Next question देखते हैं, एम्ब्रोग्लियो। एंड देखिए यहाँ पर क्या हो सकता है इसका मीनिंग, एम्ब्रोग्लियो।
कोई बेटी साढ़े बारह बेटी अपने हिसाब से निकाला
मैंने ऐसे ही बोला,
नहीं बोलता तो इसको बता रही हूँ कि माँ बेटी है ना, तो माँ बेटी भी बेटी को वो भी
तो
हाँ वो इसको बता रही हूँ,
कल कल
मतलब ये कहता है कि उनके कोई बेटी की कमी नहीं है, कि बार बार बेटा बेटा की नहीं
कल आया नहीं, आज आया।
क्या करती ये अच्छी लग रही है।
तो बोला आधार कार्ड
कारण
आधार कार्ड जो है वो
तो यहाँ पर अगर बात करें एम्ब्रोग्लियो, एंड यहाँ भी हमें इस वर्ड का अपोजिट बताना है। तो यहाँ पर एम्ब्रोग्लियो के मीनिंग की अगर बात करें तो इसका मतलब होता है एक्सट्रीमली कंफ्यूजन या extremely confused state, extremely confused या हम कह सकते हैं एक्सट्रीमली, एक्सट्रीमली कॉम्प्लिकेटेड और कोई एम्बरेसिंग सिचुएशन जो होती है उसे हम कहते हैं एम्ब्रोग्लियो, कि जिसमें हमें एम्बेरसमेंट फील हो, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड जिसे सॉल्व नहीं कर पा रहे हो या बहुत ही ज़्यादा किसी चीज़ में कंफ्यूजन है, ऐसी सिचुएशन को हम कहते हैं एम्ब्रोग्लियो। देन ट्रूस, ट्रूस जो होता है ये एक तरीके का एग्रीमेंट होता है, एंड ये एग्रीमेंट किन के बीच में होता है, किन लोगों के, एनिमीज के बीच में, कि जो दो एनिमीज है वो एग्रीमेंट बनाते हैं ताकि वो जो लड़ाई झगड़ा जो भी उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है उस कॉन्फ्लिक्ट को रोकने के लिए जो एक एग्रीमेंट होता है कि हाँ हम भी आ, कुछ गलत नहीं करेंगे एंड आप भी कुछ गलत मत करना, उसे हम कहते हैं ट्रूस।
Then next word is accord. Accord भी एक तरीके का एग्रीमेंट होता है। Then next is adamant. And adamant मतलब क्या होता है? बहुत ही फर्म, बहुत ही, अ, अ, सख्त जो इंसान होता है या डिटरमाइंड होता है, बिल्कुल वो अपना डिसीजन चेंज नहीं करता कि नहीं ये मतलब यही, ऐसा मतलब ऐसा ही, इस तरीके का जो होता है, जो बिल्कुल इनफ्लेक्सिबल होता है, जो बिल्कुल फ्लेक्सिबल नहीं होता, जो बिल्कुल चेंज नहीं होता, उसे हम कहते हैं adamant. Then next is brawl. And brawl का जो मीनिंग होता है वो भी होता है नॉइजी फाइट, की ज़ोर ज़ोर से लड़ाई झगड़ा करना, चिल्ला चिल्ला कर या क्वेरल करना, मतलब कि लड़ाई अगेन, इसका मतलब होता है ब्रॉल। सो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो क्या हो सकता है? Obviously extremely confused complicated situation. And यहाँ पर बोला जा रहा है an agreement between two enemies to stop fight. Okay, यहाँ पर ये कॉम्प्लिकेटेड या कोई एम्बरेसिंग सिचुएशन। एंड ट्रूस मतलब एक एग्रीमेंट होता है, एक समझौता एक तरीके का कि हमें, अ, ये चीज़ बंद करनी है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये ट्रूस होगा।
पापा आपको पता है
एकॉर्ड नहीं होगा, एडमेंट नहीं होगा, ब्रॉल भी नहीं, तो यहाँ जो सही आंसर हो जाएगा वो ट्रूस होगा।
दो बार ऐसा हुआ नारियल फोड़ के आते थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कॉमेपेंस। तो यहाँ पर देखिए कॉमेपेंस का क्या होगा अपोजिट, यहाँ पर भी हमें अपोजिट ही बताना है।
गए तो थे पंचमुखी के नारियल चढ़ाने नहीं गए थे?
एक बार अगरबत्ती लगा
नहीं, नारियल देने नारियल नहीं है।
फिर वो भूल गई चढ़ाएगा दिवाली बात
मम्मी नारियल डालने गए थे ना पंचमुखी के चढ़ाने, मतलब फोड़ने नहीं। मैं पापा के साथ भी तो गई थी नारियल।
सात तो खाली अगरबत्ती लगाई थी मैंने हनुमान चालीसा पढ़ा था जब बन गया था।
अ, शायद लास्ट क्वेश्चन में, अ, कुछ लोगों को डाउट भी हो सकता है, एम्ब्रोग्लियो मतलब कंफ्यूज्ड या बहुत कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन जिसमें हमें समझ नहीं आता कि क्या करें, या इसे हम इसका अगर सिनोनिम की बात करें तो इस एम्ब्रोग्लियो का जो सिनोनिम होगा वो प्रॉब्लम भी हो सकता है, अ, कोई प्रॉब्लम, कोई डिफिकल्टी, इसीलिए इसका जो अपोजिट होगा वो ट्रूस होगा, क्योंकि ट्रूस मतलब किसी चीज़ को रिजॉल्व कर देना, किसी चीज़ को सॉल्व करना, कि दो एनिमीज बीच बैठकर बात करते हैं कि ये, ये ऐसा ऐसा नहीं होना चाहिए, इस तरीके से आप भी फाइट ना करो, हम भी ना करें, इसलिए यहाँ जो है इसका आंसर ये ट्रूस है। नेक्स्ट देखेंगे कॉमपेंस, एंड इसका भी अपोजिट बता रहा है आपको। सो देखिए इसका सही आंसर क्या हो सकता है।
हाँ उनकी
<laughs> So let's discuss comeuppance and comeuppance मतलब होता है deserved punishment for a crime, कि कोई क्राइम हो गया है उसके लिए जो पनिशमेंट दी जाती है उस क्राइम के अकॉर्डिंग उसे हम कहते हैं कॉमपन्स। मतलब कॉमपन्स मतलब आप हम कह सकते हैं कि it is a punishment. Then denouncement, denouncement मतलब होता है किसी को क्रिटिसाइज करना, किसी की बुराई करना, किसी को कंडेम करना, किसी की आलोचना करना। Then next is vindication and vindication मतलब होता है टू फ्री फ्रॉम ब्लेम, कि किसी पर किसी चीज़ का कोई ब्लेम लगाया था, कोई आरोप लगाया था, कोई एलिगेशन, उससे उसे मुक्त कर देना, ये होता है vindication. Then next is castigation and castigation मतलब रिब्यूक, मतलब कि डांट फटकार लगाना, स्कोल्ड करना, ये होता है रिब्यूक, किसी को डांटना। एंड रिब्यूक मतलब ही कैस्टिगेशन होता है। आई होप स्कोल्ड करना समझ गए होंगे। सो, यहाँ पर कॉमपन्स मतलब होता है deserve punishment for a crime, तो क्राइम के लिए पनिशमेंट देना एंड विंडिकेशन है कि पनिशमेंट से या ब्लेम से उसे फ्री कर देना। सो, यहाँ कॉमपन्स का जो अपोजिट हो जाएगा वो होगा विंडिकेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पुनिटिव एंड पुनिटिव का आपको अगेन बताना है अपोजिट।
ये तो कहाँ से आया था किताब? ये तेरे मामा ने दिया है। कौन से? हरीश कावेर वाले मामा ने। देख मेरे को देने वाला श्री भगवान।
सो, यहाँ अगर बात करें पुनिटिव तो इसका मतलब होता है पनिशेबल, कि जिसके लिए पनिशमेंट मिल सक, आ, आ, मतलब मिल सकती है या चांसेस है, कहते हैं ना पनिशेबल क्राइम या इस तरीके से। स्ट्रिंजेंट एंड स्ट्रिंजेंट मतलब होता है बहुत ही स्ट्रिक्ट या कह सकते हैं फर्म। देन नेक्स्ट जो वर्ड है वो है हार्श, तो हार्श तो सभी को पता है। नेक्स्ट इज कंडोनिंग एंड इसका जो मतलब होता है, इसका मतलब होता है एक्सेप्ट या किसी चीज को अप्रूव करना। Then next is draconian and draconian मतलब होता है हार्श, सीवियर या हम कह सकते हैं बहुत ही ज्यादा स्ट्रिक्ट। कहते हैं ना ड्रैकोनियन लॉ, मतलब इस तरीके का लॉ कि जो बहुत ज्यादा हार्श हो, बहुत ज्यादा सीवियर हो या स्ट्रिक्ट हो। सो, यहाँ पर पनिशेबल है एंड पनिशेबल का जो अपोजिट हो जाएगा वो क्या होगा, स्ट्रिंजेंट मतलब स्ट्रिक्ट या फर्म, ये तो बिल्कुल नहीं होगा। हार्श भी यहाँ पर बिल्कुल गलत हो जाएगा। देन कंडोनिंग जो होता है इसका मतलब होता है किसी चीज को एक्सेप्ट करना या अप्रूव कर देना।
आंटी जीन्स के ऊपर ये कुर्ता क्यों नहीं पहनती है? ये भी तो अच्छा है। ये जीन्स के ऊपर अच्छा लग रहा है।
तो यहाँ पर एक्सेप्ट कर देना या किसी चीज को अप्रूव कर देना ये बिल्कुल सही हो सकता है इसका आंसर, एंड ड्रैकोनियन तो बिल्कुल भी नहीं होगा।
एक यूरिन बैग भी ले ले
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
एक यूरिन बैग भी ले आना।
ये यूरिन बैग है क्या?
नहीं ये गिर गई थी तो एक वेस्ट नहीं हो गया अपन सुबह होएगा तो फट से बदल लेंगे।
ये अभी चटाई पे रखा
ये नया लगा लिया था क्या अपन?
लगा लिया तो और लाता हूँ। वो टूट गई थी।
अभी आज क्या दिन है? तो पता है कि दो चार दस दिन के लिए क्या करेंगे? जाके बैठ जाया कर क्या? हाँ ऐसे ही आ जाया कर क्या? आ जाया कर टाइम पे ज़्यादा बोलना। हाँ? अरे टाइम पास के लिए आ जाया कोई सामान लाने जाना है, दीवान के लाना है, चाबी लेके जाना है, ये ये पता नहीं तो मुझको पता नहीं यहाँ चले जाऊँ उधर चले।
सो, यहाँ पर बात करें लैकोनिक की, सो लैकोनिक का जो मतलब होता है वो होता है ब्रीफ, कॉन्साइज या हम कह सकते हैं शॉर्ट। सो यहाँ हमें बताना है बेस्ट एक्सप्रेसेस द मीनिंग, मतलब कि इसका मीनिंग, इसका सिनोनिम बताना है। अभी तक जो हमने क्वेश्चन सॉल्व किए वहाँ अपोजिट बताना था, यहाँ पर हमें इसका, अ, मीनिंग बताना है। सो लैकोनिक मतलब ब्रीफ, कंसाइज या शॉर्ट होता है। फिर नेक्स्ट इज वेग। वेग जो है ये बिल्कुल आउट ऑफ कंटेक्स्ट है, इसका मतलब होता है अनक्लियर, जो चीज़ क्लियर नहीं है, क्लियरली दिखी, दिख नहीं, दिखती नहीं है या दिख नहीं रही है, उसे हम वेग कह सकते हैं, तो ये बिल्कुल नहीं होगा। नेक्स्ट वर्ड है टर्स, एंड टेर्स का मतलब भी अगेन शॉर्ट होता है या किसी चीज़ को शॉर्ट में या ब्रीफ में करते हैं, तो टेर्स भी नहीं, ओके यस बिल्कुल होगा, क्योंकि यहाँ पर हमें अगेन इसका मीनिंग बताना है, ना कि, अ, अपोजिट बताना है, सो बिल्कुल होगा। वर्बोज मतलब तो होता है कि बहुत ज़्यादा वर्ड्स में, मतलब ज़रूरत से ज़्यादा वर्ड्स में हम किसी चीज़ को बोलते हैं, उसे हम कहते हैं वर्बोज, या इसे हम कहेंगे टॉकेटिव, कि ज़रूरत से ज़्यादा वर्ड्स में हम किसी चीज़ को एक्सप्रेस कर रहे हैं तो वो वर्बोज, तो यहाँ तो ये बिल्कुल नहीं होगा, ये तो अपोजिट हो जाएगा। एंड एलोक्वेंट मतलब भी वही होता है जो बहुत ज़्यादा क्या होता है, फ्लुएंट होता है। एंड यहाँ की जो ट्रिक है हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं कि जहाँ भी एल ओ सी या यहाँ पर ये एल ओ क्यू है, यहाँ जब भी दिख जाए it is related to talking, बोलने से रिलेटेड है। सो यहाँ पर ये जो होता है इसका मतलब होता है फ्लुएंट, जो होता है बोलने में बहुत ज़्यादा फ्लुएंसी होती है लैंग्वेज में, उसे हम कहते हैं एलोक्वेंट। ऐसे पर्सन को हम कहते हैं एलोक्वेंट। सो हमारा जो आंसर होगा यहाँ पर होगा टेस्ट, क्योंकि इसका भी मतलब होता है किसी चीज़ को शॉर्ट या ब्रीफ में करना।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
ये
So let's discuss guys. Loquacious, L, again L O Q आ गया है एंड अभी मैंने बताया था it is related to talking, कि बात करने से रिलेटेड है एंड हमें इसका बताना है a meaning. So vicarious and vicarious जो होता है, आ, ये इस, इसे हम कहते हैं सेकेंड हैंड है, मतलब कि फर्स्ट हैंड फर्स्ट टाइम नहीं हो रहा है, कोई चीज़ सेकेंड हैंडेड है या डेरिवेटिव है, कहीं से डिराइव किया गया है, इसे हम कहते हैं विकेरियस। तो बिल्कुल नहीं होगा। टॉकेटिव यस बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि मैंने अभी बताया आपको ट्रिक, एल ओ क्यू या एल ओ सी जब भी आ जाएगा it is related to talking, so यही हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट वर्ड जो है <coughs> इसका मतलब जो होता है वो होता है सीरियस, बहुत ज़्यादा सीरियस या बहुत ज़्यादा कोई सीवियर या स्ट्रिक्ट जो होता है उसे हम कहते हैं stern. And next is vindicative, and vindicative मतलब होता है रिवेंजफुल, मतलब कि बदला, अ, बदला जो होता है ना विंडिकेटिव, किसी चीज़ का बदला। सो ये होता है विंडिकेटिव, कि किसी ने आपके साथ कुछ बुरा किया और आप भी उसके साथ कुछ बुरा करो, उसे हम कहते हैं विंडिकेटिव या रिवेंजफुल। सो यहाँ जो सिनोनिम हो जाएगा लोकेशियस मतलब हो जाएगा टॉकेटिव, बोलने वाला, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया था L O C and L O Q एक रूट वर्ड है जिसका मतलब होता है टॉकिंग। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर लुगुब्रियस, एंड देखिए लुगुब्रियस का क्या हो सकता है सिनोनिम, मतलब कि मीनिंग बताना है आपको यहाँ पर।
नहीं तो वो तो फिर अपन सोचते जाओ
आ गए।
नहीं तो दूसरी जगह से
तो
तो
सो, यहाँ पर बात करें लुग्यूब्रियस, जिसका मतलब होता है सैड, या हम कह सकते हैं ग्लूमी, कि सैड होना, ग्लूमी होना, या हम कह सकते हैं डिप्रेस्ड होना, ये होता है लुग्यूब्रियस। एंड इसका हमें बताना है अपो, सॉरी मीनिंग बताना है। सो, यहाँ फर्स्ट जो है पंक्चुएटिंग, पंक्चुएटिंग मतलब क्या होता है? पंक्चुएशन लगाना। अब पंक्चुएशन लगाना मतलब किसी चीज़ को मार्क करना या फिर किसी चीज़ को डिवाइड करना, पंक्चुएशन मार्क से पंक्चुएट करना। सो, ये जो होगा ये बिल्कुल नहीं होगा। Next is Getty, and Getty का मतलब होता है चीयरफुल। सो ये तो बिल्कुल अपोजिट वर्ड हो जाएगा इस लुग्यूब्रियस का, क्योंकि इसका मतलब होता है सैड, ग्लूमी या डिप्रेस्ड, एंड गेटी मतलब चीयरफुल। सो ये बिल्कुल भी नहीं होगा। Next is morose, and morose का भी मतलब होता है ग्लूमी या फिर कह सकते हैं इल टेम्पर्ड, मतलब कि खराब दिमाग वाला जो होता है, जिसका हमेशा दिमाग खराब होता है, इस तरीके का जो पर्सन होता है, हमेशा जो नाराज होता है, इस तरीके के पर्सन को हम कहते हैं इल टेम्पर्ड। सो यहाँ पर ये बिल्कुल इसका सिनोनिम होगा, क्योंकि इसका भी मतलब होता है ग्लूमी। ग्लूमी मतलब बिल्कुल जो नाराज नाराज रहता है, हमेशा चेहरा उतरा हुआ, इस तरीके के पर्सन को हम कहते हैं लुगुब्रियस या ग्लूमी, निराश। हिंदी में अगर कहे तो इस ग्लूमी का वर्ड होता है निराश। Next is gleeful, and gleeful का मतलब होता है अगेन ग्ली मतलब हैप्पीनेस होता है, हैप्पी एंड हैप्पीली नहीं होगा यहाँ पर, हैप्पी एंड एक्साइटेड, कि जो हमेशा हैप्पी एंड एक्साइटेड होता है उसे हम ग्लीफुल कहते हैं। तो ये भी बिल्कुल अपोजिट हो जाएगा। सो हमारा जो सही आंसर होगा, जो सिनोनिम होगा वो होगा मोरोज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं एबोरेंट। तो सो देखिए क्या हो सकता है इस वर्ड का मीनिंग।
तो अभी तो कहता पिछली बार भी मतलब ये होगा तो कोई ऐसा करेंगे तो क्या करेंगे।
नींबू देखना और एक उसको नींबू गुलाब जल। नींबू है नहीं है? नींबू है? नींबू लेना, नींबू को आधा पूरा। अरे एक ले लेती है। वो तो पोहे भाजी बनाए क्या? एक बात बताऊँ गुड्डू, नीलम है घी वाला पराठा बनाओ, खूब घी लगाएंगे क्या? अपन तो कंजूसी के अंदर कम कम तेल लगाते क्या, इसको आदत से ज्यादा लगाने का अच्छा बेहतरीन घी लगता लगा हुआ एक नंबर यार। हैं? तो सब्जी नहीं बनाई तो चला।
So let's check abhorrent and यहाँ पर ये जो एबोरेंट का मीनिंग होता है ये होता है हेटफुल, जिसे हम हेट करें या बहुत ज़्यादा जो डिस्गस्टिंग होता है उसे हम कहते हैं abhorrent. First word is abominable and abominable का जो मीनिंग होता है वो यही होता है hateful and disgusting. So obviously abhorrent का जो सिनोनिम हो जाएगा वो होगा एबोरेंट, मतलब कि एबोमिनेबल, क्योंकि यहाँ पर इसका भी मतलब वही होता है hateful and disgusting. Next is lovable, मतलब लवली, एडमायरेबल जिसे एडमायर करते हैं, रेस्पेक्ट करते हैं, एंड then enviable. Enviable जो होता है, एनविएबल का मतलब होता है जो डिजायरेबल हो, जिसे हम डिजायर करते हैं, या जो अट्रैक्टिव होता है उसे हम कहते हैं एनविएबल। सो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा एबोमिनेबल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो यहाँ पर जो है गाइस डायरेक्शन चेंज है। In the following question, four words are given. Choose the most suitable alternative reflecting the combination of words. Okay, आपको कुछ वर्ड्स दिए गए हैं एंड आपको ऐसी पेयर सिलेक्ट करनी है, ऐसा कॉम्बिनेशन सिलेक्ट करना है, या तो वो पेयर सिनोनिम हो एक दूसरे की, मतलब दोनों वर्ड या तो एक दूसरे से मिलते जुलते हो, सिनोनिम्स हो, या दोनों वर्ड एक दूसरे के अपोजिट हो गए तो भी सही होगा। मतलब या तो सपोज दो वर्ड सिलेक्ट करते हो तो दोनों का जो मीनिंग है ये बिल्कुल सेम होना चाहिए, इस वाले वर्ड का इस वाले वर्ड का, या तो दोनों जो वर्ड है ये दोनों अप-, एक दूसरे के अपोजिट हो तो भी सही होगा। सो या तो सिनोनिम या तो antonym. So here is your first question, conclusion, paradox, discrepancy and pragmatic आपको बताना है, आपको ऐसी पेयर चूज करना है वो या तो सिनोनिम हो या तो अपोजिट। सो देखिए यहाँ पर क्या हो सकता है।
So let's check guys, conclusion सभी को पता है इसका मीनिंग क्या होता है। देन नेक्स्ट वर्ड है पैराडॉक्स, एंड पैराडॉक्स मतलब होता है कॉन्ट्राडिक्टरी आइडिया या कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट, कि दो लोग हैं, दो अलग-अलग स्टेटमेंट दे रहे हैं, उसे हम कहेंगे पैराडॉक्स, या दो अलग-अलग स्टेटमेंट, या हम कह सकते हैं conflict. Then next is discre-, uh, discre-, sorry, discrepancy, and discrepancy का भी मतलब होता है कॉन्फ्लिक्ट। कॉन्फ्लिक्ट मतलब यही होता है कॉन्ट्राडिक्शन या डिफरेंस किसी चीज़ में, ओपिनियन में अगर डिफरेंस होता है, ये डिफरेंस है, ओपिनियन में डिफरेंस होता है या अपोजिशन होता है, तभी जाके कोई कॉन्फ्लिक्ट होता है किसी बीच, किसी के बीच में, दो पार्टीज या दो कंट्रीज के बीच में। सो पैराडॉक्स एंड डिस्क्रिपेंस, डिस्क्रिपेंसी जो है ये ऑलमोस्ट एक दूसरे के सिनोनिम है। सो ये दोनों वर्ड सिमिलर लग रहे हैं। एंड नेक्स्ट जो है प्रैग्मेटिक है, एंड प्रैग्मेटिक का मतलब होता है किसी चीज़ से और, अ, प्रैक्टिकली डील करना, deal things practically. So practical तरीके से किसी चीज़ को डील करना किसी सिचुएशन से, वो होता है प्रैग्मेटिक। कहते हैं ना प्रैग्मेटिक अप्रोच। प्रैग्मेटिक अप्रोच मतलब क्या होगा, सेंसिबल अप्रोच, कि जिसमें कोई सेंस हो, जो रियलिस्टिक हो, नॉट बेस्ड ऑन थ्योरी या थियोरेटिकल नहीं हो, अ, प्रैक्टिकल पे बेस्ड हो, एक्सपीरियंस पे बेस्ड हो या रियलिस्टिक हो, उसे हम कहते हैं प्रैग्मेटिक। सो यहाँ पर हमने देखा कि ये पैराडॉक्स एंड डिस्क्रिपेंसी बिल्कुल दोनों सेम मीनिंग वाले वर्ड है। सो ये हमारी पेयर बन सकती है। हम, हमको या तो ऐसी पेयर चाहिए जो एक दूसरे के अपोजिट हो, या तो ऐसी पेयर चाहिए जो सिनोनिम हो। तो यहाँ ये दोनों सिनोनिम दिखाई दे रहे हैं। सो हमारा जो आंसर होगा ये होगा only, uh, 2 and 3, because both the words are synonyms of each other. Next question देखते हैं।
Let's discuss. सो यहाँ पर अगर देखेंगे, <coughs> सॉरी, डिक्लेरेशन मतलब किसी चीज को डिक्लेयर करना। देन नेक्स्ट जो वर्ड है ये है मॉडिकम, एंड मॉडिकम मतलब होता है कोई भी चीज स्मॉल क्वांटिटी में होती है उसे हम कहते हैं मॉडिकम। मतलब ऐसी कोई चीज जो बहुत ज़्यादा डिजायरेबल है या, या बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है, जिसकी बहुत वैल्यू है एंड वो बहुत स्मॉल क्वांटिटी में होती है तो उसे हम कहते हैं modicum. Then next is laxity, and laxity मतलब होता है लैक ऑफ स्ट्रिक्टनेस, कि जो बहुत ज़्यादा क्या हो, स्ट्रिक्ट ना हो, स्ट्रिक्टनेस की कमी हो या केयर की कमी हो, उसे हम कहते हैं laxity. And next word is surveillance, and surveillance मतलब क्या होता है, किसी चीज़ का क्लोज ऑब्जर्वेशन, क्लोजली हम किसी चीज़ को ऑब्जर्व करते हैं उसे हम कहते हैं सर्विलेंस। स्पेशली ये जो होता है स्पाई और जो क्रिमिनल्स होते हैं, क्रिमिनल्स के लिए ये किया जाता है, क्रिमिनल्स को पकड़ने के लिए किया जाता है ये सर्विलेंस। सो यहाँ पर ये जो वर्ड्स है सर्विलेंस मतलब क्लोज ऑब्जर्वेशन, एंड यहाँ पर ये लैक स्ट्रिक्टनेस और, अ, केयर, क्योंकि सर्विलेंस मतलब होता है स्ट्रिक्टली किसी चीज को ऑब्जर्व करना, बहुत ज्यादा केयरफुली, ये होता है सर्विलेंस। एंड लैक्सिटी मतलब होता है लैक ऑफ स्ट्रिक्टनेस और केयर, कि, अ, स्ट्रिक्टनेस और केयर, अ, केयर की कमी। सो यहाँ पर ये जो दोनों वर्ड्स है ये दोनों एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट दिखाई दे रहे हैं। सो हमारा जो आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर 3 एंड 4 होगा, मतलब ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि ये जो दोनों वर्ड्स है ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट है। क्योंकि लैक्सिटी मतलब lack of strictness and care, and इसका मतलब होता है कि बहुत केयरफुली, बहुत स्ट्रिक्टली हम किसी चीज़ का ऑब्जर्वेशन करते हैं, किसी पर्सन का, किसी स्पाई का या क्रिमिनल का, उसे हम कहते हैं सर्विलेंस। सो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो होगा option number A. Next question देखते हैं।
So let's check guys, यहाँ पर क्या होगा आंसर। सो देखते हैं historical related to history, tussle, tussle जो होता है, टसल का मतलब होता है कोई विगरस स्ट्रगल, किसी चीज़ के लिए जो स्ट्रगल किया जाता है बहुत ज़्यादा विगरस, किसी चीज़ को अचीव करने के लिए। एंड जो कॉम्बैट होता है, uh, सो गाइज यहाँ पर हिस्टोरिकल, हिस्टोरिकल मतलब हिस्ट्री, टसल, सॉरी कुछ टेक्निकल एरर आने की वजह से वीडियो रुक गया था। सो टसल, टसल मतलब स्ट्रगल, क्यूमरस मतलब होता है किसी difficult to handle, difficult to handle. And combat मतलब होता है फाइट, एंड फाइट किसके बीच में, दो आर्म्ड फोर्सेस के बीच में। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा अ, वो होगा टसल एंड कॉम्बैट, क्योंकि टसल मतलब भी स्ट्रगल होता है किसी चीज़ को, अ, अचीव करने के लिए, एंड कॉम्बैट मतलब भी फाइट करना होता है। यहाँ पर भी कॉम्बैट जब दो आर्म्ड फोर्सेस, अ, फाइट करती है तो किसी चीज़ को अचीव करने के लिए ही। सो यहाँ पर ये टसल एंड कॉम्बैट दोनों सिनोनिम्स होंगे। सो यहाँ जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा 2 and 4, that is option number C. Next question देखते हैं।
दस साल तक। कंपनी वाले ही आया था ना, वही करके गया दस साल तक।
बिल भेजेगा। अपने नाम के अपने नाम के बिल नहीं सुन पाएँगे। दूसरे दूसरे का बिल भेज दिया अपने नाम। मैंने तो पाँच सौ का भी नहीं दिया।
हमारे बिल में वो कौन बोल रहा था?
हाँ, आया थे वो।
तो आपने क्या बोला? तब आपने बोला होगा हमारा बिल।
बोले वो बोले वो भेदवार का है वो वो बोले भेद बोले भेदवार का वो तो वो करेगा। मैंने कहा नहीं है ना किचन का टपक दिया। मैंने क्या मतलब किचन का भेदवार का है कि भेदवार लिखा है क्या?
सो लेट्स चेक गाइस, यहाँ पर क्या होगा हमारा आंसर।
भेदवार का ही
प्रूडेंट एंड प्रूडेंट मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा वाइस, चतुर या चालाक, या हम कह सकते हैं सेंसिबल, बहुत ही ज़्यादा सेंसिबल या केयरफुल जो होते हैं उन्हें हम कहते हैं यहाँ पर prudent. Next is crucial. Crucial मतलब क्या होता है? क्रूशियल मतलब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। एंड देन होता है फ्लूइड, तो फ्लूइड तो आपको पता ही होगा liquid. Then next is reckless, and reckless जो मतलब, रेकलेस का मतलब होता है केयरलेस, या केयरलेस के साथ हम कह सकते हैं इररेस्पॉन्सिबल, कि जो बहुत ज़्यादा इररेस्पॉन्सिबल, जो बहुत ज़्यादा केयरलेस होता है उसे हम कहते हैं रेकलेस। सो हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा केयरलेस एंड सेंसिबल, प्रूडेंट, क्योंकि प्रूडेंट का मतलब केयरफुल होता है, सेंसिबल वाइज, और ये केयरलेस और इररेस्पॉन्सिबल, सो ये जो दोनों जो वर्ड्स है ये अपोजिट है। सो हमारा आंसर होगा 1 and 4, that is option number D, कि both the words are opposite of each other. Next question देखते हैं।
उसको बोल दो मैं भगा दूँ।
किसका वो मोबाइल नहीं, मोबाइल तो लेके जाने का डरा नहीं है, किसका है ये?
तो हमारा होगा। इसका तो भेजा होगा मोबाइल के चार्ज
हमारे इसमें कोई मिस कॉल था, किसी का नंबर था।
हाँ तो बनेंगे तो लड़के को यहाँ पे। कितने बना देंगे?
हाँ दो नंबर किसका लेकिन उसका है।
So let's check guys. यहाँ पर इटिनरेंट एंड इटिनरेंट मतलब होता है एक प्लेस पे, एक प्लेस से सॉरी, अ, मतलब एक प्लेस से दूसरी प्लेस पे ट्रैवल करना। तो यहाँ पर हो जाएगा travelling from place to place, place to place travel करना, इसे हम कहते हैं itinerant. Next word is nomads. Nomads मतलब क्या होता है कि जो एक प्लेस पर ज़्यादा दिन तक नहीं रहते, है ना। यहाँ पर हम इसे कह सकते हैं person who does not stay, does not stay long
मालूम नहीं।
in the same place, कि जो सेम प्लेस पर ज़्यादा दिन तक नहीं ठहरते उन्हें हम नोमैड्स कहते हैं। सो यहाँ पर देखिए इटिनरेंट एंड नोमैड्स हमें सिनोनिम लग रहे हैं क्योंकि यहाँ पर भी एक प्लेस से दूसरी प्लेस में ट्रैवल करना एंड नोमैड्स मतलब भी एक प्लेस से दूसरी प्लेस में ट्रैवल ही करेंगे क्योंकि एक प्लेस में वो ज़्यादा दिन तक नहीं ठहर पाते। सो ये बिल्कुल हमें सही लग रहा है, ये दोनों सिनोनिम्स लग रहे हैं। इरेडिकेशन, इरेडिकेट मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को, अ, डिस्ट्रॉय कर देना, डिस्ट्रक्शन ऑफ समथिंग इरेडिकेशन होता है। And next is penchant, and penchant मतलब होता है क्या, किसी चीज़ को करने की जो टेंडेंसी होती है, टेंडेंसी टू डू समथिंग, कि किसी चीज़ को करने की टेंडेंसी या हैबिचुअल जो लाइकिंग होती है किसी चीज़ को करने की, वो होती है पेंचेंट। किसी चीज़ को करने की हैबिचुअल लाइकिंग होती है ना समथिंग, तो उसे हम कहते हैं पेंचेंट। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 1 एंड 2। तो यहाँ हम देख पा रहे हैं ऑप्शन नंबर ए में आया है only 1 and 2 because both the words are synonyms of each other, मतलब सिमिलर, सिमिलर वर्ड्स है। So I hope this session was very very useful for you. So thank you very much guys. ऐसे ही सेशंस के लिए बने रहिए मेरे साथ। Do like, share and subscribe my videos. Thank you very much.